प्यार भरी सत श्री अकाल। तो आज हम बनाएंगे खट्टा मीठा अचार। जी हाँ, ये अचार बनाएंगे गाजर गोभी शलगम के साथ। ये अचार इतना टेस्टी लगता है कि एक बारी आपने बना लिया तो हर बारी यही अचार बनाना पसंद करेंगे। ये बहुत टेस्टी बनता है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। अचार बनाने के लिए यहाँ पे मैंने आधा किलो लिए हैं शलगम और एक किलो ली गोभी और एक किलो है गाजर लिए। सब्जियाँ आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे इसके साथ मैंने लिए हैं सौ ग्राम यहाँ पे मैंने अदरक लिया है, सौ ग्राम मैंने लहसुन लिया है और थोड़ी सी मैंने ताज़ी हल्दी ली है। और सबसे पहले क्या करना है, इन सब्जियों को धोकर इनकी हम स्किन को रिमूव कर देंगे। रिमूव करने के बाद ये देखिए इस सब्जियों को काट लिया। अब आपने सब्जियों को बहुत ज़्यादा नहीं मोटा काटना, ना बहुत पतला काटना। आप देख सकते हैं इस शेप से काटने, आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी शेप काट सकते हैं, छोटी बड़ी जैसे आपको पसंद हो। तो अब क्या करना है, इसके बाद हम डालेंगे दो चम्मच नमक डालेंगे। नमक डालने से ये होगा कि जो सब्जियों के अंदर पानी होता है वो सारा पानी निकल जाएगा और अचार को हमने स्टोर करके रखना है एक साल के लिए। जब अगर एक्स्ट्रा पानी नहीं होगा तो हमारा अचार ख़राब नहीं होगा। अब जैसे नमक लगाकर अब अच्छे से हमने इसे करना है, मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद अब हमने अचार को ढक के रखेंगे दो घंटे के बाद। दो घंटे के बाद अब हम इसे चेक करते हैं। आफ्टर दो घंटे बीत चुके हैं और सब्जियों ने अच्छे से पानी छोड़ दिया। अब मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए इसमें से कितना सारा पानी निकला। यही पानी हमारे अचार को ख़राब करता है और इसी पानी की वजह से हमें बहुत ज़्यादा इसके अंदर तेल डालना पड़ता है। अब क्या करना है, जल्दी से हम सारी सब्जियों को इस तरह इस टोकरी में निकाल देंगे ताकि जो एक्स्ट्रा थोड़ा बहुत पानी है वो पानी इसमें से निकल जाए। अब क्या करना है, सब्जियों को हम धूप में सुखाएंगे। धूप में या पंखे के नीचे सुखा सकते हैं। मैं तो यही कहूँगी धूप के नीचे सुखाएंगे तो ये एक बहुत प्रिजर्वेटिव का काम करता है। अब जो पानी बचा है उसे हम फेंक देंगे। अब बनाएंगे अचारी मसाला बनाएंगे। बीस मैंने सूखी लाल मिर्च ली, एक चम्मच डालेंगे यहाँ पे सौंफ डालेंगे, एक चम्मच डालेंगे धनिए के बीज लिए हैं और एक चम्मच डालेंगे जीरा डालेंगे। जीरा डालने के बाद अब क्या करना है, एक चम्मच डालेंगे हम काली मिर्च डालेंगे और अब हमने थोड़ा से इन मसालों को भुनेंगे। भुनने के बाद इसे प्लेट में शिफ्ट कर देंगे ताकि मसाले हमारे ठंडे हो जाए। इसे हमें मिक्सी में पीसना है। अब यहाँ पे मैंने लिए है ब्राउन राई ली है, दालचीनी और पाँच मैंने लौंग लिए। ब्राउन राई लिए यहाँ पे मैंने सौ ग्राम लिए और मसाले देखिए मैंने पीस लिए। मसाले मैंने थोड़े से दरदरे पीसे और ये है हमारी राई जिसे मैंने बिल्कुल फाइन पाउडर किया है। और हम बनाएंगे खट्टा मीठा अचार। तो डेढ़ सौ ग्राम यहाँ पे मैंने गुड़ लिया है।
अब हम इसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच विनेगर डालेंगे। और अगर मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप इसके अंदर 200 ग्राम भी गुड़ डाल सकते हैं। ये इसके अब क्या करना, अब हम इसे अच्छे से करेंगे, मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद अपने अचार को लगाते हैं तड़का। तड़का लगाने के लिए यहाँ के मैंने हाफ कप लिए है सरसों का तेल। सरसों के तेल में अचार बहुत टेस्टी बनता है। और जो लहसुन था उसे मैंने कद्दूकश कर लिया। अगर वेट में नापा जाए तो यहाँ पे मैंने 100 ग्राम जो अदरक को पीस लिया है। पीसने के बाद पहले मैंने लहसुन डाला, उसके बाद अदरक। ये है ताज़ी हल्दी। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे इसकी जगह दूसरी हल्दी भी, हल्दी पाउडर आप एक चम्मच डाल सकते हैं। अब नमक डालेंगे। नमक यहाँ पे मैंने दो चम्मच डाला है क्योंकि हमने सब्जियों के अंदर भी नमक डाला था। अब जैसे इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे। ये सिर्फ मैंने कलर के लिए डाले, इससे हमारा अचार का कलर बहुत अच्छा आएगा। अब हाफ टी स्पून से भी कम डालेंगे, हींग डालेंगे। अब हमने जो गुड़ और सिरके का बनाकर घोल रखा था वो इसके अंदर डालेंगे। अब क्या करना है, गैस की फ्लेम को मैंने थोड़ा कर दिया है तेज़, ताकि जो हमारा गुड़ है वो अच्छे से मेल्ट हो जाए। गुड़ मेल्ट हो चुका है, उसके अंदर जो हमने जो मसाले पीस के रखे थे वो डाल देंगे। लीजिए, गुड़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है और हमारे मसाले अच्छे से फूल गए हैं। गैस की फ्लेम को हम कर देंगे, कम कर देंगे। अब जो सब्जियां हमने धूप से उठा ली थी, उठाने के बाद अब देखिए सारी सब्जियों को हम इसके अंदर तड़के के अंदर डाल देंगे। के बाद अब क्या करेंगे, अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए सारी मैंने सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर दिया। अभी मैंने गैस की फ्लेम को लो रखा है और जस्ट हमने कम से कम दो से तीन मिनट तक अच्छे से इसे पकाना है। उसके बाद पकाने के बाद एक चम्मच हम डालेंगे कलौंजी डालेंगे और एक चम्मच ली है मैंने पीली राई। इस ये, ये मैंने इसलिए डाली ताकि अचार देखने में अच्छा भी लगता है, साथ में कि काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। अब अचार को थोड़ा सा ठंडा करने के बाद अब जो पिसी हुई राई हम इसमें डालेंगे। राई डालने के बाद अब हमने इसे करना अच्छे से मिक्स करना। अब अचार को अच्छा सा ठंडा होने देंगे। तो अचार को आप इसी टाइम भी खा सकते हैं, लेकिन ये प्रॉपर तरीके से दो तीन दिन के बाद ये अचार खाने के लिए बन जाता है। यकीन मानिए ये अचार बहुत ही टेस्टी बनता है। अब क्या करेंगे, कांच की बरनी को धोकर इसको सुखाकर अब कांच की बरनी में इस तरह अचार भर देंगे। इससे एक अचार बहुत ताज़ा रहता है। तो वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और कमेंट ना भूलें और वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं फिर।